जय हिंद बच्चों, कैसे हैं आप लोग बच्चों? आज हम लोग लेके आए हैं ठोस अवस्था का दूसरा भाग, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे बिंदु सूत्र के दो मुख्य उदाहरण, शॉटकी और फ्रेंकेल दोष। चाहे फिजिक्स की बात करें या Chemistry की बात करें बच्चों, दोनों सब्जेक्ट के अंदर ये टॉपिक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, परीक्षा में आने वाला है। तो आज हम लोग इसको क्लियर कर लेंगे हमेशा के लिए। तो चलिए फिर इस जानते हैं क्या होते हैं शॉटकी और फ्रेंकेल दोष। शॉटकी दोष बिंदु दोष का उदाहरण है। जैसा कि आपको शुरुआत में बताई दिया कि भैया बिंदु सूत्र के दो मुख्य उदाहरण होते हैं, शॉटकी और फ्रेंकेल दोष, भूलना नहीं। शॉटकी दोष रस समीकरण मिति या स्टोइकियोमेट्री प्रकार का दोष होता है। भाई ऐसा क्यों बोल रहे हैं? ऐसा इसलिए बोलते हैं कि इस दोष के अंदर, इस कमी के अंदर, ठोस के अंदर समान संख्या में जितने धनायन गायब होंगे उतने ही ऋणायन गायब होंगे, समान संख्या में गायब होते हैं। एक एक, दो दो, तीन तीन, पांच पांच, दस दस। क्लियर हो रहा है मेरी बात आपको? समान संख्या में, इसीलिए उसके अंदर दोष होने के बाद भी धनायन और ऋणायनों की संख्या, उनका अनुपात समान रहता है, तभी तो कहलाता है रस समीकरण मिति या स्टोइकियोमेट्री प्रकार का दोष। इस दोष में क्रिस्टल के जालक बिंदु से जितने धनायन हटते हैं उतने ही ऋणायन हटते हैं। यही तो बताया था मैंने आपको। शॉटकी दोष वाले क्रिस्टल उदासीन प्रकृति वाले होते हैं। इसका तात्पर्य ये है कि अगर किसी ऐसे ठोस पदार्थ को, ऐसे क्रिस्टल को जिसमें शॉटकी दोष है, आप उसके ऊपर वैद्युत क्षेत्र आरोपित करते हैं तो बच्चों ऐसा क्रिस्टल ना तो एनोड की तरफ आकर्षित होगा और ना ही कैथोड की तरफ। क्यों? क्योंकि भाई वो उदासीन है, उसमें दोष के बाद भी धनायन और ऋणायनों की संख्या का अनुपात समान है, जिसका मतलब क्या होगा, जितना धनावेश है उतना ही ऋणावेश है, तो वो वैद्युत क्षेत्र में उदासीन बना रहता है। अगर उदाहरण की बात करें तो शॉटकी दोष sodium chloride, potassium chloride, caesium chloride, caesium bromide, silver bromide, इन ठोसों में मुख्यतः पाया जाता है और ये वो उदाहरण है जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। परीक्षा के अंदर आपको ये रासायनिक सूत्र दे देगा और बोलेगा कि भाई पहचानो किसके अंदर है शॉटकी दोष, तो आप चुटकियों में पहचान लेंगे अगर आपको ये उदाहरण याद है। आप एक चीज नोट की कि मैं जो यहाँ पे शॉटकी दोष आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं, आपके साथ जो मैं यहाँ पे बता रहा हूं वो पॉइंट वाइज है और बच्चों ये पॉइंट वो ही लिए गए हैं जो एग्जाम में आए हैं और आते हैं और आते रहेंगे।
ये चीज क्लियर है। ये इसीलिए आपको बिंदुवार या यहाँ पे पॉइंट वाइज पढ़ाने का कारण है कि आप इन पॉइंटों को याद कर लें, सरलता से याद कर लें और चीजों को हमेशा क्लियर कर लें। अभी भी कुछ लोगों को दिक्कतें होंगी, समझ में नहीं आ रहा होगा, आप बिल्कुल परेशान ना हो, मैं आपको एक चित्र की सहायता से स्पष्ट करता हूं। आप उस डायग्राम को, उस चित्र को याद कर लीजिए तो आपको यह हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा और परीक्षा के अंदर वो चित्र, वो डायग्राम बनाना भी जरूरी होता है। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं मैंने NaCl प्रकार का एक ठोस लिया है, सोडियम क्लोराइड का क्रिस्टल लिया है। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि NaCl में सोडियम धनायन और क्लोराइड ऋणायन है और यहाँ पे हमने इनको प्लस माइनस से दिखाया हुआ है धनायन और ऋणायनों को। अब आप देखिए कि इस ठोस के अंदर किसी भी जगह से दो बिंदुओं से धनायन और ऋणायन गायब हो जाते हैं, जिससे रिक्त स्थान बन जाता है। इस रिक्त स्थान को बोलते हैं रिक्तिका। तो यहाँ पे रिक्तिका बनी है ऋणायन से, तो आप इसको ऋणायन रिक्तिका या रिक्तिका ऋणायन कह सकते हैं। यहाँ पे जो रिक्तिका रिक्त स्थान उत्पन्न हुआ है, खाली स्थान जो उत्पन्न हुआ है, बिंदु देख रहे हैं यहाँ पे जालक बिंदु जो है वो खाली हो गया है, तो यहाँ पे धनायन गायब हुआ है, इसलिए इसको रिक्तिका धनायन या धनायन रिक्तिका कह सकते हैं। क्या ये आपको क्लियर है? तो यहाँ पे आप ही देखिए कितने ऋणायन और कितने धनायन गायब हुए हैं। तो एक ऋणायन और एक धनायन गायब हुआ है, पहली बात तो ये। तो जब यहाँ पे समान संख्या में ऋणायन और धनायन गायब हुए हैं तो ये स्टोइकियोमेट्री प्रकार का दोष है। बिंदु प्रकार का क्यों है, बिंदु दोष क्यों है? क्योंकि भाई किसी भी जगह से आपके धनायन और ऋणायन गायब हो सकते हैं, किसी भी जालक बिंदु से वो जा सकते हैं। क्लियर? और यहाँ पे एक चीज आपको ध्यान रखनी है कि धनायन और ऋणायनों की समान संख्या गायब हुई है तो ये विद्युत उदासीन होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ा है धनायन और ऋणायनों की संख्या में, उनके अनुपात में। स्टोइकियोमेट्री प्रकार का दोष है। और यहाँ पे एक चीज और है, मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले उस पॉइंट को समझ तो लीजिए। शॉटकी दोष उन क्रिस्टलीय ठोसों में पाया जाता है जहां पर धनायन और ऋणायनों का आकार लगभग समान होता है। बहुत ही ज्यादा खास, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के अंदर कई बार पूछा हुआ है, हो सकता है आपको मिल जाए। भाई कहां होता है शॉटकी दोष, पूछता है आपका एग्जामिनर, तो आपको बताना है कि ऐसे ठोस, ऐसे आयनिक पदार्थ जहां पर धनायन और ऋणायनों के आकार में ज्यादा अंतर नहीं होता है। जब ज्यादा अंतर नहीं होगा तो दोनों का आकार लगभग समान होगा, तो ऐसे ठोस में मुख्यतः मिलता है शॉटकी दोष। दूसरे शब्दों में यह भी कहा जाता है कि उच्च समन्वय संख्या वाले आयनिक ठोसों में शॉटकी दोष प्रमुखता से पाया जाता है।
तो आपको ध्यान रखना है कि ऐसे आयनिक पदार्थ जहां पे धनायन और ऋणायनों का समन्वय संख्या ज्यादा होती है। अब इसको दोबारा समझिए। अभी आपने चित्र में देखा था कि मैंने यहाँ पे NaCl के सामने लिखा हुआ है एट इज टू एट, आठ अनुपात आठ। इसका मतलब है कि यहाँ पे अगर हम लोग बात करें सोडियम धनायन के लिए तो इसको आठ क्लोराइड ऋणायन चारों तरफ से घेरेंगे। क्लियर है जी आपको। इसी प्रकार अगर हम किसी ऋणायन की बात करें तो उसको घेरने वाले जो धनायन होंगे उनकी संख्या भी आठ होगी। तो ये जो किसी विशेष आयन को घेरने वाले आयनों की संख्या होती है इसी को तो बोलते हैं समन्वय संख्या। और यहाँ पे आप देख रहे हैं आठ अनुपात आठ है। ये समन्वय संख्या काफी ज्यादा उच्च या हाई मानी जाती है, ये समन्वय संख्या ज्यादा है। और जब समन्वय संख्या ज्यादा होगी तो वहां पे कौन सा दोष होगा जी? शॉटकी दोष। अगर मैं इसको दोनों को मिला के बोलूं तो मैं ऐसे भी कह सकता हूं क्या कि शॉटकी दोष उन क्रिस्टलीय ठोसों में या उन आयनिक पदार्थों में होता है जहां पे धनायन और ऋणायनों की आकार में ज्यादा अंतर नहीं होता है, दोनों का आकार लगभग समान होता है। और जब उनका आकार समान होगा तो वहां पे बिल्कुल अपने आप ही समन्वय संख्या भी ज्यादा होगी। तो समन्वय संख्या ज्यादा हो या फिर धनायन और ऋणायन का आकार लगभग समान हो तो वहां पे दोष कौन सा मिलेगा जी? शॉटकी दोष। क्लियर है जी दोस्त? पक्का ये एग्जाम में हुबहू पूछा जाता है, भूलना नहीं। अब बात आती है कि भाई शॉटकी दोष चलो हमारे ठोस के अंदर आ गया, उत्पन्न हो गया, तो उससे हमारे ठोस पे क्या असर पड़ेगा, है ना जी? तो आइए उसको भी जान लेते हैं। पहला है जी आयनिक क्रिस्टलीय ठोसों का घनत्व कम हो जाता है। भाई ध्यान रखना, जिस ठोस के अंदर, जिस आयनिक पदार्थ के अंदर शॉटकी दोष आ गया है उसका घनत्व या डेंसिटी कम हो जाएगी। बताऊंगा बताऊंगा। ठोसों में चालकता प्रदर्शित होने लगती है। भाई जिस ठोस के अंदर शॉटकी दोष आता है वो थोड़ी सी कंडक्टिविटी या चालकता, विद्युत चालकता, विद्युत प्रवाह दिखाने लगता है। ठोसों के द्रव्यमान में कमी आती है। ठोसों जब धनायन और ऋणायन चले जाएंगे छोड़ के, द्रव्यमान में कमी तो आनी निश्चित है ना जी। परावैद्युतांक अपरिवर्तित रहता है, भूलना नहीं। ये वो पॉइंट है जो शॉटकी और फ्रेंकल दोनों में पूछा जाता है। ये सारे पॉइंट वही हैं, ये हूबहू ऐसे ही याद कर लीजिएगा, आपका क्वेश्चन बिल्कुल सही होने वाला है। परावैद्युतांक यहाँ पे नहीं बदलता, उसका मान समान रहता है दोष से पहले भी और शॉटकी दोष के बाद भी। क्रिस्टलीय ठोस की जालक ऊर्जा कम हो जाती है, ठोसों के स्थायित्व में कमी आती है, यानी ठोस जो है वो कम स्थायी हो जाते हैं। इन सारे पॉइंट्स को हम लोग फिगर की सहायता से देख लेते हैं। तो अब ये सारे पॉइंट हम लोग फिगर की सहायता से क्लियर कर लेते हैं। तो ये यहाँ पे देखिए कि सर जब आपके आयन जालक बिंदु को छोड़ के रिक्त स्थान बनाकर चले जाते हैं तो क्या घनत्व कम होगा?
आप जानते हैं डेंसिटी जो होती है, घनत्व जो होता है, वो समानुपाती होता है द्रव्यमान या एम के मास के। तो अगर यहाँ से आयन चले जाएंगे तो द्रव्यमान कम होगा, और जब द्रव्यमान में कमी आएगी तो भाई घनत्व या डेंसिटी भी कम हो जाएगी। क्लियर है? बोलना नहीं है आपको, क्योंकि डेंसिटी जो होता है वो द्रव्यमान के समानुपाती होता है, और समानुपाती होने से क्या होगा, अगर ये कम हो रहा है तो ये भी कम होगा, ये बढ़ रहा है तो ये भी बढ़ेगा। तो इसलिए schottky दोष जब उत्पन्न होता है तो आयनिक या क्रिस्टलीय ठोसों का घनत्व कम हो जाता है। क्लियर है जी? बोलना नहीं आप इस बात को। अब आपने पढ़ा था कि यहाँ पे ये चालकता, इनकी जो वैद्युत प्रवाह है वो थोड़ा सा बढ़ जाता है। ऐसा क्यों होता है? देखिए यहाँ पे रिक्तिका उत्पन्न हो गई है जी, एक रिक्तिका यहाँ पे ऋणायनों के बीच में, एक रिक्तिका यहाँ उत्पन्न हो गई है जी धनायनों के बीच में। अब क्या होगा जी, ये देखिए यहाँ पे इनको रोकने वाला, टोकने वाला तो आयन चला गया है, खाली स्थान हो गया है, और खाली स्थान पे हर कोई अपना हक दिखाता है ना, तो अभी धनायन थोड़ा सा इधर उधर ऊपर नीचे गति करने के लिए स्वतंत्र हो गए हैं, फ्री हो गए हैं। तो ये जब ये इधर से उधर थोड़े गति करेंगे, भ्रमण करेंगे, तो चालकता तो प्रदर्शित करेंगे ना जी, तो वैद्युत चालकता थोड़ी बढ़ जाती है रिक्तिका या फिर schottky दोष उत्पन्न होने के बाद। अब आपको बताया था मास तो आपको क्लियर हो गया, क्योंकि आयन चले गए हैं तो यहाँ पे द्रव्यमान तो उनका अपने आप ही कम हो जाएगा, परावैद्युतांक इसका समान रहता है। अब बात करते हैं चालक ऊर्जा की और स्थायित्व की। देखिए सर, यहाँ पे ये जो आयन है ये विपरीत आवेशित हैं, ये एक दूसरे को अपनी ओर खींच के रखते हैं, आकर्षण बल लगा के रखते हैं। लेकिन जब यहाँ से ये रिक्तिका उत्पन्न करके इस जालक बिंदु को छोड़ के यहाँ पे आपके ऋणायन और धनायन चले जाते हैं तो यहाँ पे आकर्षण बल कम हो जाता है, और आकर्षण बल कम होगा तो थोड़ी सी ऊर्जा देने से ही ये जो आपका क्रिस्टल है इसके अवयवी आयन इसको छोड़ के मुक्त हो जाएंगे, बाहर चले जाएंगे, भागो, क्योंकि ऊर्जा बढ़ेगी तो ये तुरंत यहां से सरलता से बाहर निकल जाएंगे, या ये कहूं आपका क्रिस्टल टूट जाएगा। क्रिस्टल क्यों टूटा? क्योंकि क्रिस्टल के अंदर आयनों के बीच में लगने वाला आकर्षण बल कम हो गया। आकर्षण बल कम हो गया, इसका मतलब है थोड़ी सी ऊर्जा देने से ही क्रिस्टल टूट जाएगा। तो चालक ऊर्जा कम हो जाती है schottky दोष वाले ठोसों की, और वहां पे या ये कह लीजिए कि वो कम स्थायी हो जाते हैं। क्या ये स्पष्ट है आपको? तो ये वो प्रभाव है जो schottky दोष वाले ठोसों में मिलते हैं। बोलना नहीं, एक एक पॉइंट जो है भाई लाख रुपए का है, क्योंकि ये आपको नंबर देके जाएगा परीक्षा में, हूबहू आता है, बोलना नहीं।
अब बात करते हैं जी फ्रेंकल दोष की। तो ये पॉइंट हम आपको बता चुके हैं कि शॉटकी और फ्रेंकल दोष बिंदु दोष के दो मुख्य उदाहरण हैं। तो ये भी आपको बता चुके हैं कि शॉटकी हो या फ्रेंकल हो, दोनों दोष जो होते हैं वो रस समीकरण मिति या स्टोइकियोमेट्री प्रकार के होते हैं, क्योंकि दोनों में धनायन और ऋणायनों की संख्या या धनायन ऋणायन का अनुपात समान रहता है। इस दोष में मुख्यतः धनायन अपने जालक बिंदु से हटकर क्रिस्टल के अंतरकाशी स्थान में चले जाते हैं। तो सर होता क्या है कि शॉटकी में तो धनायन और ऋणायन दोनों गायब हुए थे, बराबर संख्या में गायब हुए थे, लेकिन यहाँ पे केवल एक धनायन ही अपनी जगह अपने जालक बिंदु को छोड़ता है और ठोस के अंदर ही रहता है। बताऊंगा बताऊंगा, ठोस से बाहर नहीं जाता, जबकि शॉटकी दोष के अंदर धनायन और ऋणायन जो है वो जालक बिंदु को छोड़ के ठोस से बाहर निकल जाते हैं। ये मुख्य अंतर है। लेकिन यहाँ पे जालक बिंदु को छोड़ेगा तो जरूर धनायन, लेकिन ठोस के अंदर ही रहता है। बताएंगे, थोड़ा आगे चलते हैं। बात करें उदाहरण की तो फ्रेंकल दोष जो होता है वो zinc sulphide, silver chloride, silver iodide, silver bromide, इन ठोसों में मुख्यतः पाया जाता है, एग्जाम में पूछा जाता है। क्लियर हुआ? अब मैं इन सारे पॉइंट को आपको फिगर की सहायता से क्लियर कर देता हूं, एक एक पॉइंट को। डरिए मत, रहिए मेरे साथ, मास्टर बना के छोड़ेंगे आपको हम। तो लीजिए यहाँ पे एक फिगर ले ली है, एक आयनिक ठोस ले लिया है। तो यहाँ पे देखिए हुआ क्या है कि इस आयनिक ठोस पदार्थ में धनायन और ऋणायन जो है वो अपने जालक बिंदुओं पे है। केवल एक जगह से क्या मैंने यहाँ पे प्रदर्शित किया है, दिखाया है कि एक जालक बिंदु से धनायन जो है वो उसको छोड़ के चला गया है। यहाँ पे ये बिंदु जो है, जालक बिंदु जो है खाली हो गया है। कौन गया है? धनायन गया है, तो उसको बोलेंगे धनायन रिक्तिका। क्लियर है ना जी? और ये देखिए ये ठोस के बाहर नहीं गया, क्रिस्टल के बाहर नहीं गया है, जो आयनों के बीच का स्थान, ये स्थान, ये स्थान, ये ये जो आप देख रहे हैं जी, ये वाला, ये वाला, इसको बोलते हैं अंतरकाशी स्थान। तो देखिए यहां से धनायन अपने जालक बिंदु को छोड़ के आयनों के बीच जो खाली स्थान होता है वहां पे जाके फिट हो जाता है, बैठ जाता है, लेकिन ठोस को छोड़ के नहीं जाता है। क्लियर है? क्लियर है आपको ये बात? तो ये अगर इस प्रकार का दोष है तो ये फ्रेंकल दोष कहलाता है। फ्रेंकल दोष में केवल धनायन अपने जालक बिंदु को छोड़ के अंतरकाशी स्थान में बैठता है, ऋणायन नहीं। मुख्यतः धनायन ही है, ऋणायन तो बहुत कम ठोसों में है, वो बहुत ज्यादा आपका चलन में नहीं है। केवल धनायन वाले केस ही आपकी पढ़ाई में, आपके एग्जाम में आते हैं। तो मुख्यतः धनायन जालक बिंदु को छोड़ के अंतरकाशी स्थान में बैठ जाता है।
तो क्लियर हुआ, साथ के साथ मैंने आपको अंतर भी बता दिया है शॉटकी और फ्रेंकल का मुख्य अंतर। अब सर सवाल आता है कि भाई फ्रेंकल दोष मिलता कहाँ है, हमको पता कैसे चलेगा? तो आप चिंता काहे करते हैं, आइए जान लेते हैं कहाँ मिलता है फ्रेंकल दोष। फ्रेंकल दोष उन क्रिस्टलीय ठोसों में पाया जाता है जहां पर धनायन और ऋणायनों के आकार में अधिक अंतर होता है। ये बिल्कुल उल्टा है जी आपके शॉटकी का। शॉटकी में धनायन और ऋणायनों के बीच के आकार में जो अंतर है वो कम होना चाहिए, उनका आकार लगभग समान होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे उल्टा किया कि धनायन और ऋणायनों का आकार में असमानता होनी चाहिए, उनके आकार में ज्यादा अंतर होना चाहिए। क्लियर है? बिल्कुल उल्टा है। तो फिर हम इसको कैसे बोल सकते हैं दूसरे शब्दों में, आइए उसको भी जान लेते हैं। दूसरे शब्दों में यह भी कहा जाता है कि शॉटकी की तुलना में कम समन्वय संख्या वाले आयनिक ठोसों में फ्रेंकल दोष प्रमुखता से पाया जाता है। सर वही तो मैं आपसे कह रहा था कि जो आपका शॉटकी दोष होता है वो उन ठोसों में मिलता है जिनकी समन्वय संख्या ज्यादा होती है, जैसे कि NaCl था आठ अनुपात आठ, क्लियर है। लेकिन जो फ्रेंकल दोष होता है ये ऐसे आयनिक ठोसों में मिलता है जहां पे समन्वय संख्या कम होती है। तो ये दोनों अंतर आप लगे हाथ कर लीजिएगा, क्लियर है। तो यहाँ फिर से बोलता हूं, फ्रेंकल दोष उन ठोसों में या उन आयनिक क्रिस्टल में पाया जाता है जहां पे धनायन और ऋणायन के आकार में ज्यादा अंतर होता है, क्लियर। और जब उनके आकार में अंतर ज्यादा होगा तो समन्वय संख्या कम हो जाएगी। एग्जाम्पल की बात करें तो जिंक सल्फाइड होता है जी, और आपको पता होना चाहिए जिंक सल्फाइड में जो जिंक आयन का और सल्फाइड आयन का, धनायन और ऋणायनों का जो अनुपात होता है, जो समन्वय संख्या होती है वो चार अनुपात चार होती है, क्लियर है जी। और जब समन्वय संख्या चार अनुपात चार होगी तो आप ही देख लीजिए कहाँ आठ अनुपात आठ था और कहाँ पे चार अनुपात चार है, क्लियर है। तो ऐसा होता है फ्रेंकल दोष वाले ठोस पदार्थों में। अब बात कर लेते हैं कि ठोस के अंदर फ्रेंकल दोष उत्पन्न हो गया है तो उसकी प्रकृति पे क्या फर्क पड़ेगा, उसके गुण धर्मों में क्या फर्क पड़ेगा, है ना जी। जरूरी है एग्जाम में क्वेश्चन जो बनते हैं ना। आयनिक ठोसों में फ्रेंकल दोष के बाद भी उदासीनता बनी रहती है। क्यों बनी रहती है जी? क्योंकि वहां पे धनायन और ऋणायनों की संख्या समान रहती है। ठोसों का घनत्व अपरिवर्तित रहता है। फ्रेंकल दोष में घनत्व नहीं बदलता, लेकिन आपके शॉटकी दोष में घट गया था। क्लियर है आपको? क्योंकि यहाँ पे जो आपका द्रव्यमान है उसमें कोई परिवर्तन नहीं आता है, और जो घनत्व होता है वो हमारा निर्भर करता है किसके ऊपर? द्रव्यमान के ऊपर, समानुपाती है ना जी। आपने देखा था कि फ्रेंकल दोष में धनायन जो होते हैं वो अपने जालक बिंदु को तो छोड़ते हैं लेकिन ठोस के अंदर ही रहते हैं, तो कुल मिला के इसके अंदर धनायन और ऋणायनों की संख्या में कमी तो नहीं आती है, बराबर भी है और कमी भी नहीं आई है, तो द्रव्यमान समान होगा। और जब द्रव्यमान समान होगा तो घनत्व भी समान रहेगा ना, तो घनत्व बदलता नहीं है उन ठोसों में जिनमें मिलता है फ्रेंकल दोष। लेकिन शॉटकी दोष में कम हो जाता है क्योंकि द्रव्यमान कम होता है। ठोसों का द्रव्यमान अपरिवर्तित रहता है, बता दिए क्यों, क्योंकि उसके अंदर आयनों की संख्या समान रहती है, आयन बाहर नहीं जाते हैं। क्रिस्टल चालकता प्रदर्शित करने लगते हैं, तो भाई कारण तो वही है क्योंकि वहां पे रिक्त स्थान बन जाता है, रिक्तिका बन जाती है, जालक बिंदु खाली रहता है, तो आयन इधर उधर गति करने के लिए थोड़े ज्यादा स्वतंत्र हो जाते हैं, तो विद्युत चालकता थोड़ी सी बढ़ जाती है। क्रिस्टलीय ठोसों की जालक ऊर्जा कम होती है, तो बिल्कुल सही बात है, कम होगी, क्योंकि ठोस के अंदर जो उसके धनायन और ऋणायन है उनके बीच में आकर्षण बल पहले की तुलना में कम हो जाता है। क्यों कम हो जाता है? क्योंकि ये आप देख रहे हैं कि यहाँ पर आयन जो है वो जालक बिंदु को छोड़ के चला गया है, है ना जी, यहाँ पे बीच में आ गया है, तो थोड़ा बहुत यहाँ पे जो उनका आकर्षण बल है उसमें फर्क तो पड़ेगा ना, क्लियर है। तो जब आकर्षण बल में कमी होगी तो जालक ऊर्जा कम हो जाएगी क्योंकि आकर्षण बल कम हो रहा है, और जब जालक ऊर्जा कम होगी तो उस ठोस का स्थायित्व, उसकी जो स्थायित्व प्रकृति होगी वो कम स्थायी हो जाएगा। और हाँ, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट आखिरी पॉइंट, परावैद्युतांक बढ़ जाता है उन ठोस पदार्थों का, उन आयनिक क्रिस्टल का जिनमें फ्रेंकल दोष होता है, जबकि शॉटकी वाले में ये बदलता नहीं है। तो बच्चों आज हमने जाना शॉटकी और फ्रेंकल दोष के बारे में, क्या होते हैं शॉटकी और फ्रेंकल दोष, कहाँ उत्पन्न होते हैं, क्लियर है ना जी, इनके उदाहरण क्या हैं, और इन दोषों के उत्पन्न होने के बाद उन आयनिक ठोसों में, उन क्रिस्टल में, उनके गुण धर्मों पे क्या फर्क पड़ता है, कौन सी चीज घटती है तो कौन सी चीज बढ़ती है। उम्मीद है ये सब आपको क्लियर हुआ होगा। Thanks for watching.